हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ sound Effects जो टेक्निकल वीडियो में बहुत ही यूज़ किए जाते हैं और साथ ही motion background जो बड़े-बड़े यूट्यूबर्स अपनी वीडियो में यूज़ करके अपने चैनल को ग्रो करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपनी वीडियो में sound Effects को ऐड कर सकते हैं और साथ ही में motion background जो कि बहुत ही trending में चल रहा है, अब इसी तरह की वीडियो यूट्यूबर्स बना रहे हैं और अच्छे व्यू ला रहे हैं। तो दोस्तों, इसे कैसे download करना है, तो इस तरह के मोशन बैकग्राउंड्स और इफ़ेक्ट्स को आप एक ही जगह से download कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, सिर्फ एक जगह पे आपको सब मिल जाएगा। सबसे पहले आपको जाना है गूगल पे और यहाँ पे सर्च करना है G I double T E R jitter. तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जीटर लिखा और अपना डेस्कटॉप मोड ऑन रखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिख के आपको आएगा टेम्पलेट्स का ऑप्शन और यहाँ पे background. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे background आ चुके हैं। तो आप जो आजकल आपने देखा होगा टेक्निकल वीडियो में यही trending background यूज़ हो रहे हैं, तो आप भी अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन का डेस्कटॉप मोड ऑन रखना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे आपका इसका ड्यूरेशन भी आप बढ़ा सकते हैं, जितने सेकंड्स आप चाहें यहाँ पे टाइप कर सकते हैं और जो motion background है वो सेकंड्स में या मिनट में आ जाएगा। तो आप सेवन ट्वेंटी पी में एक्सपोर्ट कर दें तो आपके फ़ोन में ये इस तरह से सेव हो जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट होने के बाद ये आपके फ़ोन में सेव हो गया है। तो इसके बाद मैं आपको बताता हूँ दूसरी वेबसाइट, वो है pixels. तो इसमें भी आपको motion background Free में मिल जाते हैं, आपको इसके लिए पेमेंट नहीं करना है। तो यहाँ पे आप सर्च करें। तो सबसे पहले मैं इसे वीडियोस को सिलेक्ट कर लेता हूँ। वीडियोस पे पहले फ़ोटोज़ पे लगा था, अब मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ motion background. तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपको पोर्ट्रेट और लैंडस्केप में motion background मिल जाते हैं, आप download कर सकते हैं डायरेक्टली। तो दोस्तों, बहुत ही कमाल की वेबसाइट है। तो साथ ही में मैं आपको इसके बाद बताना जा रहा हूँ आप एक ही motion background को डिफरेंट कलर में कैसे चेंज करें। तो दोस्तों, ये भी बहुत ही कमाल की ट्रिक है, अगर आप ये समझ लें तो आप एक motion background को अलग-अलग कलर में चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा होगा यहाँ पे फ़िल्टर की सेटिंग होती है, तो आप देख सकते हैं फ़िल्टर करके आप किसी भी एडिटिंग ऐप से आप यहाँ पे फ़िल्टर कर सकते हैं, या फिर आप काइन मास्टर वी एन, इसमें एक कलर सेटिंग का ऑप्शन होता है ह्यू का। जब आप ह्यू करते हैं तो इस तरह से आपके कलर चेंज हो जाते हैं।
तो दोस्तों अब मैं बताने वाला हूँ आपको sound Effects के बारे में। तो दोस्तों ये सिर्फ एक ऐप है, इसका नाम है Inshot. और दोस्तों इसी ऐप में आपको सारे sound Effects मिल जाते हैं जो वीडियो एडिटिंग में यूज़ होते हैं, स्पेशली टेक्निकल वीडियो में यूज़ होते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ कितनी कैटेगरीज़ के sound Effects हैं, डेली लाइफ, ऑफिस, बहुत सारे आपको sound Effects मिल जाते हैं, trending, पॉपुलर। तो दोस्तों बीप, बबल्स, कीबोर्ड, बहुत सारे sound Effects आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप सुन रहे हैं, बहुत सारे sound Effects यहाँ पे हैं। तो इस तरह के sound Effects बड़े यूट्यूबर्स ज़रूर यूज़ करते हैं, आपने देखा होगा। तो दोस्तों सिर्फ यही नहीं, और भी कैटेगरीज़ के आपको यहाँ पे दिख सकते हैं, जैसे कि राइटिंग, फिर टाइमर, बहुत सारे sound Effect यहाँ पे आपको देखने मिल जाएंगे जो आपने टेक्निकल वीडियो में यूज़ होते हुए देखे होंगे। तो दोस्तों इस ऐप से अगर आप sound Effects को यूज़ करते हैं तो आपकी वीडियो बहुत ही अच्छी सजेशन में और trending में जाएगी। यूट्यूब पर बहुत ही कंपटीशन चल रहा है और अगर आपको कंपटीशन की दौड़ में आना है तो आपको इस तरह से वीडियो को एडिटिंग करनी पड़ेगी, तभी आपकी वीडियो अच्छी ग्रो हो पाएगी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपका टाइम वेस्ट नहीं हुआ होगा और अगर वीडियो पसंद ना आए तो वीडियो को डिसलाइक मारें और चलते बने। Thanks for watching.